नमस्कार, हमने आपको बहुत पहले सूचना दी थी कि योगी सरकार विचार कर रही है बारहवीं के बाद हायर स्टडीज़ के जितने भी कोर्सेज़ हैं, उच्च शिक्षा के, चाहे व्यावसायिक शिक्षा के या फिर तकनीकी शिक्षा के, इन सभी में एडमिशन लेने वाले छात्र छात्राओं को टैबलेट वितरित किया जाएगा गवर्नमेंट ऑफ उत्तर प्रदेश की तरफ से। आज हेडलाइन के साथ टाइम्स ग्रुप ने ये खबर लिखी है कि बारहवीं के बाद डिग्री डिप्लोमा करने पर मिलेगा टैबलेट। अक्टूबर नवंबर से टैबलेट वितरण की तैयारी में योगी सरकार। इसके पहले हमने आपको इस विषय में जानकारी दी थी क्योंकि ये बहुत पहले से ये प्रस्तावित था। एक करोड़ युवाओं को टैबलेट दिए जाएंगे, लेकिन इससे जुड़ी जो मेजर पॉइंट्स हैं वो ज़रूरी बातें आपको जानना चाहिए कि कहाँ पे आपके साथ धोखा हो रहा है और आपका क्या फ़ायदा होने वाला है। युवाओं को डिजिटली सक्षम बनाने के लिए टैबलेट देने की योजना के ज़मीनी अमल पर योगी सरकार जुट गई है। बारहवीं पास कर जो युवा राज्य सरकार के किसी शिक्षण संस्थान में डिप्लोमा या डिग्री पाठ्यक्रम में दाखिला लेगा, उन्हें टैबलेट दिया जाएगा। अक्टूबर नवंबर से इसके वितरण के लिए टैबलेट निर्माता कंपनियों से बातचीत शुरू कर दी गई है। उपलब्धता के आधार पर चरणवार वितरण किया जाएगा। सी एम योगी आदित्यनाथ ने अनुपूरक बजट में तीन हजार करोड़ रुपए के निवेश विशेष कोष की घोषणा की थी। उन्होंने कहा था कि इसके जरिए एक करोड़ युवाओं को टैबलेट या स्मार्टफोन दिए जाएंगे। चुनाव के ठीक पहले की गई इस घोषणा को चुनाव के पहले ही अमल में लाने की कवायद शुरू हो गई है। पूरी कार्य योजना पर जल्द ही कैबिनेट से मुहर लगने के बाद टैबलेट खरीद की प्रक्रिया शुरू कर दी जाएगी। तैयारी है कि एक बार में कम से कम पाँच लाख यूनिट के वितरण से शुरुआत की जाए और उसके बाद पाँच से दस लाख हर महीने वितरित किए जाएं। लाभार्थियों का चयन किस आधार पर होगा? सत्रों के अनुसार बारहवीं के मान्यता प्राप्त पाठ्यक्रम में पंजीकरण बुनियादी योग्यता तय की गई है। वितरण प्रक्रिया में पारदर्शिता के लिए विभागवार आवंटन किया जाएगा। उच्च शिक्षा, चिकित्सा शिक्षा व प्राविधिक शिक्षा विभाग से उनके यहाँ पंजीकृत स्टूडेंट्स का ब्यौरा लिया जाएगा। व्यावसायिक शिक्षा व कौशल विकास विभाग को भी योजना में शामिल किया गया है। उनके यहाँ बारहवीं के बाद डिप्लोमा पाठ्यक्रम में पढ़ रहे स्टूडेंट्स के साथ ही कौशल विकास के कार्यक्रमों में पंजीकृत प्रशिक्षुओं को भी टैबलेट दिया जाएगा। I T विभाग खरीद के बाद लाभार्थियों के विभागों को टैबलेट हैंडओवर करेगा और वितरण विभागों के जरिए ही करवाया जाएगा। एक से अधिक वेंडरों से ये खरीद हो सकती है। युवाओं को टैबलेट उपलब्ध करवाने की महत्वाकांक्षी योजना में सबसे बड़ी मुश्किल इनकी उपलब्धता है। सूत्रों के अनुसार चार पांच ही ऐसे मेगा ब्रांड हैं जो टैबलेट बनाते हैं। उनकी उत्पादन क्षमता की भी सीमाएं हैं। कोविड काल में ऑनलाइन पढ़ाई व काम के बढ़ते ट्रेंड के चलते मांग बढ़ी है। यू पी के अलावा उत्तराखंड, बिहार, पंजाब सहित अन्य राज्यों ने भी टैबलेट बांटने की घोषणा की है। ऐसे में बल्क आर्डर पूरा करने में कंपनियों को दिक्कत आ सकती है। सूत्रों के अनुसार केंद्रीय I T मंत्रालय से बात कर यू पी के I T विभाग के बड़े वेंडरों से बातचीत शुरू कर दी है।
कार्य योजना पर कैबिनेट से मुहर के बाद जेम पोर्टल के माध्यम से खरीद के लिए टेंडर प्रक्रिया शुरू की जाएगी। मांग पूरी करने के लिए एक से अधिक वेंडर्स के जरिए भी खरीद की जा सकती है। दो से तीन जी बी रैम के होंगे टैबलेट। टैबलेट का स्पेसिफिकेशंस तय करने में दो बातों का खास ध्यान रखा गया है। पहला कि ये काफ़ी किफ़ायती हों और दूसरा पढ़ाई लिखाई के साथ ऑनलाइन प्रोफेशनल वर्क के लिए भी उपयोगी हों। सूत्रों का कहना है कि मार्केट रेट व विशेषज्ञों के मंथन के बाद यह तय किया गया है कि आठ इंच का सिम इनेबल्ड टैबलेट खरीदा जाएगा। फोर जी सुविधा से लैस एंड्रॉयड आधारित ये टैबलेट दो से तीन जी बी रैम और बत्तीस या चौंसठ जी बी इंटरनल मेमोरी के होंगे। Bluetooth, wifi, M S Office के स्टूडेंट वर्जन सहित दूसरे एप्लीकेशन एक्सेस हो सकेंगे और इंटरनेट की मुफ्त सुविधा देने के लिए कंपनियों से बात चल रही है। सीधे बात करते हैं कि क्या जो कीमत है वो हो सकती है इस टैबलेट की। तो पहले आपको बता दें कि एक करोड़ टैबलेट बांटी जानी है। एक करोड़ पूरे उत्तर प्रदेश में टैबलेट बांटे जाएंगे। उसके लिए जो आपकी योजना बनाई गई है वो योजना बनाई गई है तीन हज़ार करोड़ रुपए की। तो तीन हज़ार करोड़ रुपए के एक करोड़ टैबलेट बांटे जाएंगे, यानी एक टैबलेट की कीमत आई कितनी, तीन हज़ार रुपये। अब क्योंकि ये बल्क में बहुत ज़्यादा स्तर में बांटा जाना है तो फिर भी आप इसको ये मान लीजिए, जैसे यूपी गवर्नमेंट वाले जो अखिलेश यादव सरकार के समय जो लैपटॉप डिस्ट्रीब्यूशन किया गया था, तो उस लैपटॉप की जो कीमत थी वो तेरह हज़ बारह रुपये पाँच सौ के आसपास थी, लेकिन वो उसका मार्केट रेट लगभग तीस हज़ार के आसपास था। तो ये आपका जो है योजना इतने की है, एक लैप एक टैबलेट इनके हिसाब से तीन हज़ार का पड़ेगा, तो एटलीस्ट उसकी जो मार्केट रेंज होगी, जो मार्केट कीमत होगी वो आठ दस हज़ार के आसपास होगी, कम से कम वो वाला टैबलेट दिया जाएगा। और महत्वपूर्ण बात ये है कि टैबलेट किस क्वालिटी का दिया जाएगा। तो अगर दो से तीन जी बी रैम भी दी जा रही है, बत्तीस या चौंसठ का अगर इसमें रोम या स्टोरेज दिया जा रहा है तो वो भी कम नहीं है। और आठ इंच का सिम इनबिल्ट है, मतलब आठ इंच का, जैसे आपका मोबाइल फ़ोन आमतौर पे छः इंच या पाँच इंच ऐसे होता है, तो अगर आठ इंच का है तो मोबाइल फ़ोन से थोड़ा बड़ा रहेगा, तो एक तरह से टैबलेट आपको देखने में लगेगा कि टैबलेट है। और सबसे जो महत्वपूर्ण बात यह है कि इंटरनेट की मुफ्त सुविधा देने के लिए कंपनियों से बात चल रही है। हालांकि मैं जो आ, समझ पा रहा हूँ, जो मैं अंदाज़ा लगा रहा हूँ, इसके पहले उत्तर प्रदेश में जितनी आशा बहू के पद पर जो भी कार्यरत हैं या जो भी कार्यरत हैं आंगनबाड़ी में, तो इन सभी लोगों को टैबलेट दिया गया था दो तीन साल पहले, क्योंकि कोई योजना आई थी उसके अंतर्गत सर्वे वगैरह करने के लिए, तो उस टैबलेट के जैसा ही ये टैबलेट रहेगा। हालांकि फ़ीचर्स स्पेसिफिकेशन कुछ बढ़ाया जा सकता है, क्योंकि ये युवाओं को लुभाने की एक तरह से कोशिश है, वोट बैंक इससे असर पड़ेगा, तो इसी के चक्कर में हो सकता है कि गवर्नमेंट ऐसा कर रही है। खैर जो भी करे, ये राजनीतिक मसले अलग हैं।
लेकिन यह मसले अलग हैं कि किनको मिलेगा, तो इसके लिए साफ साफ न्यूज़पेपर में आज लिखा हुआ है कि राज्य सरकार के किसी भी शिक्षण संस्थान में दाखिला लेने पर मिलेगा लाभ। तो एक बात और है कि दाखिला लेने पर लाभ मिलेगा का मतलब क्या हुआ, तो इसका मतलब यह हुआ कि आप पहले से इनरोल्ड हैं तब भी ये मिलेगा, और अगर आप नया एडमिशन ले रहे हैं तब भी मिलेगा। मैं इसके पहले भी बता चुका हूँ, B A, B S C, B com, M A, M S C, M com, B voc, B B A, B C A, B S C agriculture या जितने बी जे एम सी जो भी मतलब पाठ्यक्रम हैं और स्नातक स्तर के, परास्नातक स्तर के, उन सभी को ये अभी तक तो देने की उम्मीद है। लेकिन ये बारहवीं के पंजीकरण के हिसाब से दिया जाएगा, ट्वेल्थ के पंजीकरण के हिसाब से ये बात इन्होंने मेंशन करी है। बारहवीं के बाद मान्यता प्राप्त पाठ्यक्रम में पंजीकरण बुनियादी योग्यता तय की गई है। तो ये इसको बेस बनाया गया है, तो मे बी कि आप अगर इस श्रेणी में आते हो तो आपको भी मिल जाए। कब तक शुरू होगा, तो इस विषय में भी आपको बात बता ही दी गई है कि अक्टूबर नवंबर से वितरण की तैयारी हो सकती है, क्योंकि इसकी जो प्रक्रिया है वो तेज़ी से आगे बढ़ने लगी है। जेम पोर्टल पर इसके लिए टेंडर की प्रक्रिया शुरू की जाएगी बहुत जल्द। तो कार्य योजना ये बन गई है, कार्य योजना पर कैबिनेट से भी मुहर लगना बाकी है। तो मे बी कि एक आध सप्ताह में ये मुहर लग जाए, उसके बाद टेंडर दे दिया जाए। टेंडर बनाने वाली कंपनियों में फिर भी दिक्कत आ सकती है, क्योंकि इतना ज़्यादा टैबलेट वो इतनी जल्दी कैसे बनाएंगी। तो इस प्रक्रिया में थोड़ा समय भले लग सकता है, लेकिन ये है कि अब वितरण हो सकता है, क्योंकि ये चुनाव नज़दीक हैं, तो इससे जुड़े दांव पेच में यह भी शामिल हो सकता है। खैर, राजनीतिक तौर पे मैं न कोई टिप्पणी करना चाहता हूँ, न मैं टिप्पणी करने के लिए सक्षम हूँ, परंतु इससे संबंधित जो भी जानकारियाँ आती रहेंगी, ये जो टैबलेट वाली योजना है इससे जुड़ा जो भी कुछ आता रहेगा, छोटा मोटा बड़ा जो भी इन्फॉर्मेशन आएगी हम आप तक आप तक साझा जरूर करेंगे। तो इसके लिए स्टे ट्यून्ड रहिए the university connection पर। धन्यवाद, नमस्कार।